नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार चर्चाओं में बने हुए हैं। इसी बीच उनको कहा गया है कि नीतीश कुमार की हालत अंधों में काना राजा जैसी। जी हां, यहां पर यह बहुत बड़ी बात कही गई है नीतीश कुमार के लिए, क्योंकि वो लगातार इस प्रयास में है कि विपक्ष की तरफ से इस बार 2024 लोकसभा चुनाव का वो प्रमुख चेहरा बन जाए। दरअसल ये हमला किया गया है Prashant Kishor की तरफ से, PK की तरफ से। चुनावी रणनीतिकार PK ने ये बड़ा हमला बोला है नीतीश कुमार पर कि उनकी हालत ऐसी है जैसे अंधों में काना राजा। अब ये क्यों क्या कहा गया, आइए आपको विस्तार पूर्वक पूरी खबर के बारे में बताते हैं। दरअसल अगर बात की जाए तो Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार काफी लंबे समय से 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर विपक्षी दलों को एकजुट करने में लगे हुए हैं। देश भर के भ्रमण पर निकले हुए हैं। इसको लेकर लगातार अलग-अलग राज्यों के दौरों पर जा रहे हैं। इसी बीच जन सुराज पार्टी के संयोजक और चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor ने नीतीश कुमार पर यह हमला बोला है। Prashant Kishor, जिनको PK के नाम से भी जाना जाता है, PK ने नीतीश कुमार को टारगेट करते हुए कहा कि वह Bihar देश के जो है वो देश का फिसड्डी राज्य बना करके रख दिया है उन्होंने, और नीतीश कुमार जो है वो दूसरे राज्यों के मुख्यमंत्रियों से ऐसे मिल रहे हैं जैसे Bihar को अमेरिका बना दिया हो। नीतीश कुमार की हालत अंधों में काना राजा जैसी है। देखिए, अब ये जो कहा जा रहा है PK की तरफ से कि Bihar में तो हालत संभाल नहीं पा रहे, Bihar में स्थिति संभाल नहीं पा रहे, ना लोगों को रोजगार मिल रहा है, ना यहां पर Bihar जो है उन्नति कर रहा है, ना विकास कर रहा है, लेकिन नीतीश कुमार ऐसे पूरे देश के भ्रमण पर निकले हुए हैं, इस प्रकार से बाकी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से मिल रहे हैं जैसे उन्होंने Bihar को अमेरिका बना दिया हो। और नीतीश कुमार ऐसा भी नहीं कह सकते कि हाल ही में मुख्यमंत्री बना, हर बार मुख्यमंत्री बन जाते हैं पलटी मार करके वो। बहरहाल, नीतीश की विपक्षी एकता को लेकर चल रही कवायद पर हमला बोलते हुए चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor कह रहे हैं कि वह पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, कि नीतीश कुमार पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, मगर उनकी हालत अंधों में काना राजा जैसी है। अब देखिए, यहां पर यह भी तंज कसा जा रहा है कि पढ़ने लिखने के बावजूद यहां पर इस प्रकार की हालत जो है वो नीतीश कुमार की है, क्योंकि वो बहुत पहले से प्रयास कर रहे हैं, 2014 के पहले से प्रयास कर रहे हैं कि उनको प्रधानमंत्री बनना है। अभी हाल ही में उनकी इच्छा यह भी थी कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति बनाया जाए। बहरहाल, PK ने यह भी कहा है कि नीतीश कुमार को भ्रम हो गया है कि वह Bihar के एकमात्र पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, मैं ही सब जानता हूं, मुझे ही सब मालूम है। अब ये वो तंज कसा जा रहा है PK की तरफ से कि नीतीश कुमार ये सोच रहे हैं अपने आप में कि मैं पढ़ लिख तो गया, लेकिन मैं ही पढ़ा लिखा हूं पूरे Bihar में और किसी को कुछ पता ही नहीं है, मुझे ही सब चीजें मालूम है। इसलिए उनकी तमाम जो भी बातें सामने आती हैं, जो भी बयान सामने आते हैं, वो यही दर्शाते हैं कि नीतीश कुमार इस प्रकार से जो है यहां पर व्यवहार करते हैं कि उनके अलावा कोई कुछ जानता ही नहीं है।
वहीं PK कह रहे हैं कि नीतीश ने अपने आसपास सब बेवकूफ लोगों को बिठाया हुआ है। आज Bihar में ऐसा नेता है जिसको नाम लिखना भी नहीं आता है और वहीं नीतीश कुमार को अपना नाम लिखना आता है, ये वो कह रहे हैं। आगे कह रहे हैं PK, तो लोगों को लगता है कि वो बहुत बड़े विद्वान आदमी हैं। ये दरअसल ये तंज कसा जा रहा है। कैबिनेट की अगर बात की कि अपने आसपास ऐसे लोग जो है वो भर्ती कर दिए हैं नीतीश कुमार ने जिनको कुछ आता नहीं, अपना नाम लिखना तक नहीं आता है। अब नीतीश कुमार अपना नाम लिख लेते हैं तो वो लोगों को ये प्रतीत करवाते हैं कि देखिए कितने बड़े विद्वान हैं नीतीश कुमार, जबकि Bihar की हालत क्या है पूरा देश जान रहा है। चाहे वहां पर कानून व्यवस्था की बात हो, पीछे सुशासन यात्रा चलाई जा रही थी नीतीश कुमार की तरफ से, लेकिन वहीं दूसरी पार्टियों ने उसको लेकर भी जो है दिखाया, आईना दिखाया सरकार को, समाज में सच्चाई दिखाई। ये पहली बार ऐसा मौका नहीं है जब PK ने नीतीश कुमार पर हमला किया। कुछ दिन पहले भी PK ने नीतीश कुमार को लेकर कहा था कि 2024 में नीतीश कुमार का हाल चंद्रबाबू नायडू जैसा होगा। PK ने कहा था कि नीतीश और आरजेडी का अपना कोई ठिकाना नहीं है, ये लोग क्या किसी को प्रधानमंत्री बनाएंगे। दरअसल ये इसलिए कहा गया क्योंकि नीतीश कुमार जिस होड़ में लगे हुए हैं, सबसे मिल रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं कि हम ही जो है प्रधानमंत्री बनाएंगे, हम ही जो है फोरफ्रंट पर रहें, उसको लेकर के PK ने कहा था कुछ दिन पहले कि इनका हाल वही होगा जो चंद्रबाबू नायडू का हुआ था 2019 के लोकसभा चुनाव में। सब कुछ करना चाह रहे थे, अंत में क्या हुआ सबने देखा, अपनी ही पा-, पार्टी की हालत कैसी हो गई थी और सपना था उनका भी कि मैं प्रधानमंत्री बनूं, तो वही हाल नीतीश कुमार का होगा। आरजेडी को भी उन्होंने बीच में घसीटा कि ये क्या किसी को प्रधानमंत्री बनाएंगे। इतना ही नहीं, tejashwi yadav को लेकर भी PK ने कहा था कि अगर वो लालू यादव के बेटे ना होते तो देश में ऐसी कोई नौकरी नहीं है जो उन्हें उनकी काबिलियत पर मिल जाए। ये तंज इसलिए कसा गया क्योंकि सब जानते हैं आरजेडी की जो फोरफ्रंट लीडरशिप है उसमें सब लालू यादव के परिवार के सदस्य हैं, tejashwi yadav, राबड़ी देवी, तेज प्रताप यादव। उसको लेकर के PK ने कहा था कि अगर ये लालू यादव के बेटे ना होते तो कोई ऐसी नौकरी भी नहीं जो इनको मिल सके। इससे पहले भी वर्तमान प्रदेश सरकार द्वारा जनता के हितों को लेकर की जा रही इस तरह की जो अनदेखी है, इस अनदेखी पर जनसुराज के संस्थापक Prashant Kishor, उन्होंने कहा था कि Bihar में बीते 5 से 7 सालों में दो नए उद्योग तेजी से फल फूल रहे हैं, जो बड़ा हमला किया गया था नीतीश सरकार पर, और कहा था एक है शराबबंदी से जुड़ा हुआ शराब माफिया और दूसरा है बालू माफिया। ये दोनों उद्योग आज से कुछ सालों पहले ही इतने बड़े पैमाने पर जो है नहीं थे, लेकिन बालू के अवैध खनन से आज हजारों करोड़ों रुपए की लूट हो, हो रही है Bihar में। तो ये आईना दिखाने का काम लगातार PK ने किया है। इसमें उन्होंने कहा कि इसमें नीचे से लेकर ऊपर तक सब मिले हुए हैं।
Prashant Kishor ने चार शब्द कहा कि जिसकी लाठी उसका भैंस, हाल ही में दो दिन पहले, कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी जहां ताकत है वो वहां से बालू उठा रहा है और बेच रहा है, ऐसा करके हजारों करोड़ों रुपए जो है वो लूटे जा रहे हैं। Prashant Kishor ने शराबबंदी को लेकर के नीतीश सरकार को घेरते हुए कहा था कि शराबबंदी के नाम पर सिर्फ जो है शराब की दुकानें बंद हैं, लेकिन घर घर डिलीवरी हो रही है, कोई जो है पूछने वाला नहीं है। तो ये सब जो है बातें कही गई Prashant Kishor की तरफ से। अब देखिए, ये जो पुल वाला भी मामला चल रहा है, इसमें भी जो है मनीष कश्यप ने पूरे तरीके से उजागर किया था मामला। और ये जो सारी बातें अब Prashant Kishor कह रहे हैं, मनीष कश्यप यही सब जो खोखले वादे हैं Bihar सरकार के उनको जनता के सामने रखते थे, लेकिन आज वो मनीष कश्यप सब जानते हैं सलाखों के पीछे हैं। आपको बता दें कि जो बीते रविवार को Bihar के भागलपुर में 1717 करोड़ रुपए की लागत से बन रहा पुल रेत की तरह भरभराकर गंगा में बह गया। इस पुल का शिलान्यास 2014 में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया था, लेकिन 9 साल बीत जाने के बाद भी पुल बनकर तैयार नहीं हो पाया था। ये दूसरी बार पुल गिरा। वहीं इसको लेकर के बाकी जो विपक्षी दल हैं जैसे बीजेपी, उन्होंने भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए नीतीश सरकार को घेरा, जबकि नीतीश कुमार का इसमें कहना है कि पुल जो है ठीक से नहीं बनाया गया, तभी ये जो है बार बार गिर रहा है। तेज प्रताप का इसमें कुछ और कहना है, तेजस्वी, तीनों का स्टेटमेंट अलग है, वो हम पहले भी आपको इस बारे में विस्तार पूर्वक बता बता चुके हैं। लेकिन यहां पर जो PK कह रहे हैं, तो किसी समय नीतीश कुमार के साथ थे यही PK, लेकिन अब पिछले कुछ समय से लगातार ये देखा जा रहा है कि किस प्रकार से टारगेट पर जो है वो नीतीश कुमार हैं PK के, और अब जो है उनको सच्चाई दिखाने का काम, आईना दिखाने का काम PK की तरफ से किया जा रहा है। बहरहाल अब ये जो PK की तरफ से कहा गया, अंधों में काना राजा जैसी हालत है नीतीश कुमार की, इसको लेकर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय, आपकी जो भी राय हो आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।